जय जोहार दोस्तों, आज की इस वीडियो में CGPSC prelims 2024 एग्जाम से रिलेटेड chhattisgarh current affairs के टॉप 200 क्वेश्चन का MCQ करेंगे। देखिएगा, पहला क्वेश्चन है, जुरासिक कालीन दुर्लभ फर्न ट्री बस्तर संभाग के किस जिले में पाया जाता है? ऑप्शन है बस्तर, सुकमा, कोंडागांव या फिर नारायणपुर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बस्तर जिला में पाया जाता है, ठीक है। और देखिए ये जो फर्न ट्री है ये डायनासोर का मुख्य भोजन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला मोहल्ला लोक अदालत का आयोजन कहाँ किया गया है? देखिए देश का पहला मोहल्ला लोक, लोक अदालत का जो आयोजन है ये कहाँ? बिलासपुर में किया गया। ऑप्शन नंबर सी, बिलासपुर में देश का पहला लोक अदालत का आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के नवीन मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रमेश कुमार सिन्हा किस क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं? देखिए न्यायमूर्ति रमेश कुमार सिन्हा जी पंद्रहवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। कौन से क्रम के? तो पंद्रहवें क्रम के। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के नए कुलपति कौन बने हैं? तो कौन? Professor Sachchidanand Sinha. Option number A professor Sachchidanand Sinha. Next है, छत्तीसगढ़ के किस स्थान पर हाल ही में लिथियम के भंडार मिले हैं? देखिए छत्तीसगढ़ का जो कटघोरा है, ठीक है, यहाँ पर लिथियम के भंडार मिले हैं और कटघोरा जो है ये कोरबा जिला में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर क्या मिला है? तो लिथियम के भंडार पाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धार्मिक पर्यटन सर्किट को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ के किन दो नवीन स्थलों को प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? तो देखिए प्रसाद योजना में चंद्रहासिनी मंदिर शक्ति व मदकू द्वीप मुंगेली, इन दोनों को शामिल किया गया है प्रसाद योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ ग्रामीण औद्योगिक नीति की घोषणा की गई है। ऑप्शन है 6 फरवरी 2023, 1 अप्रैल 2023, 1 जनवरी 2023 या फिर 1 नवंबर 2023। तो राइट आंसर हो जाएगा 6 फरवरी 2023, ठीक है। सरस्वती साइकिल योजना सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि शिक्षा सत्र 2023-24 से नौवीं के छात्राओं के साथ छात्रों को भी साइकिल प्रदान किया जाएगा, ठीक है, यानी गर्ल्स और बॉयज दोनों को, तो ये राइट हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए घोषणा भी कर दिया गया है। इस योजना की शुरुआत 2004-5 में हुई थी, सरस्वती साइकिल योजना की शुरुआत, ये भी राइट है। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, 1 व 2 दोनों सही है, ठीक है। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रमेश सिन्हा के संबंध में सही कथन है। कथन एक, वे राज्य के 15वें मुख्य न्यायाधीश हैं, ये राइट है। इन्हें विश्वभूषण हरिचंद, हरिचंदन द्वारा शपथ दिलाया गया, ये भी राइट है। नेक्स्ट है कि वे पूर्व में इलाहाबाद हाईकोर्ट में पदस्थ थे, ये भी राइट है। और चौथा कहता है कि छत्तीसगढ़ न्यायाधीशों की संख्या एक मुख्य न्यायाधीश व 22 अन्य न्यायाधीश हो सकते हैं, ये भी राइट है। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1 2 3 4 सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत कब किया गया? देखिए मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत 21 मार्च 2023 को किया गया था। कब किया गया? 21 मार्च 2023। विश्व वानिकी दिवस 2023 21 मार्च पर किसी को पुनर्जीवित करने की घोषणा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन है मनियारी नदी, शंखिनी नदी, सकरी नदी या फिर घुनघुट्टा नदी। किसको पुनर्जीवित करने की घोषणा की गई है? तो शंखिनी नदी को, ऑप्शन नंबर बी शंखिनी नदी को।
Chhattisgarh में national transit permit system launch करने के संबंध में सही कथन है। कथन एक है, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल व जम्मू कश्मीर के बाद ऐसा परमिट जारी करने वाला देश का चौथा राज्य छत्तीसगढ़ है, राइट है। दूसरा कथन कहता है कि इसका उद्देश्य वनोपज के परिवहन को सुविधाजनक बनाता है, ये भी राइट है। और तीसरा कथन है कि इसे मार्च 21 मार्च 2023 को लॉन्च किया गया, ये भी राइट है। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त तो सभी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में संत कवि पवन दीवान के नाम पर नवीन राज्य अलंकरण सम्मान की घोषणा की गई है, उनका संबंध किससे है? पवन दीवान जी का संबंध किससे है? ऑप्शन है साहित्य के क्षेत्र से, कविता लेखन, कहानी लेखन या फिर उपन्यास लेखन। तो राइट आंसर हो जाएगा कविता लेखन, ठीक है, कविता लेखन। छत्तीसगढ़ पत्रकार सुरक्षा कानून के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसे मार्च 2024 को लागू किया गया, ठीक है, तो मार्च 2024 को लागू किया, राइट है। पत्रकार सुरक्षा कानून लागू करने वाला छत्तीसगढ़ देश का दूसरा राज्य है, ये भी राइट है। इस कानून के अनुसार यदि किसी निजी व्यक्ति द्वारा मीडिया कर्मी को डराया, धमकाया, प्रताड़ित या फिर हिंसा किया जाता है तो यह दंडनीय अपराध होगा, ये भी राइट है। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, एक, दो व तीन, तीनों ही सत्य हैं, ठीक है। विश्व क्षय टीबी दिवस पर राज्य के चार जिलों को सम्मानित किया गया, इसमें शामिल जिला नहीं है बस्तर, धमतरी, बलौदाबाजार, भाटापारा, बलौदाबाजार का भाटापारा या फिर महासमुंद। तो देखिए बस्तर को विश्व क्षय दिवस, विश्व क्षय दिवस पर राज्य के चार जिलों को सम्मानित किया गया, जिसमें बस्तर है, धमतरी है और बलौदाबाजार भाटापारा है, लेकिन महासमुंद जिला शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रही निगिता यादव का संबंध किस खेल से है? देखिए चर्चा में रही निगिता यादव का संबंध किक बॉक्सिंग से है, option number C kick boxing. Chhattisgarh राज्य श्रमिक साक्षरता को राष्ट्रीय अवार्ड मिला। छत्तीसगढ़ राज्य श्रमिक साक्षरता में देश में किस क्रम में है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? तो राइट आंसर है तीसरा क्रम में है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है, वर्तमान में राज्य में मनरेगा दर 133 प्रति दिवस, 204 रुपये प्रति दिवस, 211 रुपये प्रति दिवस या फिर 221 रुपये प्रति दिवस। राइट आंसर है 221 रुपये प्रति दिवस है, ठीक है। 19 से 20 मार्च 2023 को भोरमदेव महोत्सव का आयोजन किया गया, यह किस क्रम का था? देखिए 19 से 20 मार्च को भोरमदेव महोत्सव का आयोजन किया गया, ठीक है, ये सत्ताईसवां क्रम का महोत्सव था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 ग्रामीण 2023 में देश में बेस्ट परफॉर्मिंग जिले में रायपुर को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर है दूसरा। दुर्लभ जीव यूरेशियन ऑटर किस जिले के जंगलों में देखा गया है? देखिए दुर्लभ जीव जो यूरेशियन ऑटर है ये आपका कोरबा जिला में देखा गया है, ऑप्शन नंबर ए कोरबा।
विशेष संरक्षित जनजातियों पर आधारित पुस्तक आदिवासी जात्रा के लेखक कौन है? देखिए विशेष संरक्षित जनजातियों पर आधारित जो पुस्तक है आदिवासी जात्रा, इसके लेखक डॉक्टर सत्यजीत साहू हैं। Option number A doctor Satyajit Sahu. Next question है, राष्ट्रीय सीनियर बैडमिंटन स्पर्धा में आकर्षी कश्यप ने कौन सा पदक जीता? ऑप्शन है स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रजत पदक हासिल किया आकर्षी कश्यप ने। स्कॉच अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है उच्च शिक्षा विभाग, अंगना में शिक्षा कार्यक्रम, सुग्घर पढ़वैया या फिर बुल्टू के बोल। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अंगना में शिक्षा का कार्यक्रम को कौन सा अवार्ड से सम्मानित किया गया? स्कॉच अवार्ड 2022 से। नेक्स्ट है, 50 मीट्रिक टन कोयला उत्पादन करने वाली देश की पहली खदान कौन सी बनी है? ऑप्शन है कुशमुंडा, गेवरा, दीपिका या फिर मानिकपुर। तो राइट आंसर है गेवरा, ठीक है। और जो गेवरा खदान है कहाँ है? कोरबा में स्थित है, कोरबा में 50 मीट्रिक टन कोयला का उत्पादन किया गया यहाँ से। राज्य में 10 नए खेलो इंडिया सेंटर बनाए जा रहे हैं, इसके साथ राज्य में खेलो इंडिया सेंटर की संख्या कितनी हो जाएगी? तो राइट आंसर है 24। अगला देखिएगा, हाल ही में किस उत्पाद को जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए हाल ही में नगरी दुबराज को जीआई टैग दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में छठवीं से नौवीं शताब्दी की पांडुवंशी काल की बुद्ध प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई है? तो राइट आंसर है सोडरा गांव। और ये जो सोडरा गांव है कहाँ है? रायपुर में है। यहाँ पर पांडुवंशी काल की बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। नेक्स्ट है, हाल ही में रामपुर जलाशय कटघोरा चर्चा में रहा है लिथियम भंडारण के लिए, कोयला भंडारण के लिए, क्रोमियम भंडारण के लिए या फिर बॉक्साइट भंडारण के लिए। तो राइट आंसर है लिथियम के भंडारण के लिए, ठीक है। रामपुर जलाशय कटघोरा चर्चा में क्यों रहा है? तो लिथियम भंडारण के लिए। बटरफ्लाई पार्क की स्थापना की गई है। देखिए बटरफ्लाई पार्क की जो स्थापना है ये मयाली नेचर कैंप मधेश्वर पहाड़ी में किया गया है। मयाली नेचर कैंप मधेश्वर पहाड़ी कहाँ है? तो जशपुर जिला में स्थित है, जशपुर में स्थित है, ठीक है। देश का तीसरा बड़ा कोल रिजर्व है। देखिए देश का तीसरा बड़ा जो कोल रिजर्व है ये रायगढ़ मानद कोल क्षेत्र है, ठीक है। बीसवां computer society of India special interest e governance award 2022 से सम्मानित किया गया है। किसे सम्मानित किया गया? तो गोधन न्याय योजना को सम्मानित किया गया है। अगला है, वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का खनिज राजस्व रहा है। देखिए वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का जो खनिज राजस्व है 12,941 करोड़ रहा है। खनिज राजस्व में विभिन्न खनिजों का योगदान का सही क्रम है। देखिए खनिज राजस्व में विभिन्न खनिजों के योगदान का जो सही क्रम है वो कोयला है, सबसे ज़्यादा क्या है? कोयला, कोयला के बाद लौह अयस्क, लौह अयस्क के बाद चूना पत्थर और फिर बॉक्साइट। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर, इसके बाद बॉक्साइट।
खनिज राजस्व छत्तीसगढ़ राज्य के विभिन्न जिलों के योगदान का सही क्रम है। तो राइट आंसर है दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा फिर कोरबा, रायगढ़ और फिर बलौदाबाजार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य महिला उद्यमिता नीति की अवधि कब से कब तक होगी? देखिए राज्य महिला उद्यमिता नीति की जो अवधि है ये 1 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2028 तक रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, माता कौशल्या की जन्मभूमि के वैभव की विश्व पटल पर स्थापित करने के लिए माता कौशल्या महोत्सव 2023 का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो राइट आंसर है 22 से लेकर 24 अप्रैल 2023। नेक्स्ट है, छत्तीस कोस ऐप के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसे नाचा द्वारा लॉन्च किया गया, राइट है। दूसरा कहता है कि नाचा का पूरा नाम नॉर्थ अमेरिका छत्तीसगढ़ एसोसिएशन है, ये भी राइट है। तीसरा कथन है कि इस ऐप में पहले चरण में छत्तीस हजार शब्दों का ट्रांसलेशन किया जा रहा है। तो देखिए ये ऑप्शन, ये कथन गलत है, ठीक है। छत्तीस हजार नहीं है, पच्चीस हजार है। छत्तीस हजार की जगह पे कितना है, पच्चीस हजार है, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहता है कि इस ऐप के माध्यम से हिंदी से छत्तीसगढ़ी तथा छत्तीसगढ़ी से हिंदी सीख सकते हैं, ये भी गलत है, ठीक है, ये भी कथन गलत है। देखिए किसी भी भाषा को छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़ी भाषा को अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर सकते हैं इस ऐप के जरिए। तो यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी, केवल एक व दो सही है। नेक्स्ट है, महानदी जल विवाद प्राधिकरण के संबंध में सही कथन है। कथन एक, इसका गठन 12 मार्च 2018 को किया गया, राइट है। दूसरा कथन है कि उस प्राधिकरण के अध्यक्ष जस्टिस रवि रंजन है, ये भी राइट है। तीसरा कथन है कि अनुच्छेद दो सौ बासठ इस विवाद के निपटारे हेतु प्रावधान करता है, ये भी राइट है। चौथा कथन है कि अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद अधिकरण 1956 में नेहरू जी द्वारा लाया गया था, ये भी राइट है। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार सभी सही है। महानदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है? देखिए महानदी का जो जल विवाद है वो छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के मध्य है, ठीक है, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के मध्य। फोर्टिफाइड राइस वितरण योजना समस्त छत्तीसगढ़ में लागू किया गया है, कब से? तो 1 अप्रैल 2023 से। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टिफाइड राशन वितरण योजना पायलट प्रोजेक्ट के रूप में किस जिले में शुरू किया गया है? तो राइट आंसर है कोंडागांव जिले में शुरू किया गया है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि यह 1 अप्रैल 2023 से 30 अप्रैल 2023 तक चला, राइट है। दूसरा कथन कहता है कि इसकी शुरुआत रायपुर जिले से हुआ था, ये भी राइट है। सर्वेक्षण पूरा करने वाला प्रथम या फिर पहला ग्राम पंचायत बम्भिनी राजनांदगांव है, ये भी राइट है। तीस चौथा कथन है कि सर्वेक्षण पूरा करने वाला पहला जिला कौन सा है? बालोद है, ये भी राइट है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार सभी सही है।
पीएम श्री योजना के संबंध में सही कथन है। देखिए पीएम श्री योजना के संबंध में इसकी शुरुआत 5 सितंबर 2022 को हुआ था, राइट है। देश में कुल 14,500 स्कूलों को पीएम श्री स्कूल में अपग्रेड किया जाएगा, ये भी राइट है। तीसरा कहता है कि पहले चरण में छत्तीसगढ़ के 211 स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा, ये भी राइट है। और चौथा कथन क्या कहता है कि कोरिया जिले से सर्वाधिक 17 स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा, ये भी राइट हो जाएगा। यानी इसका क्वेश्चन कौन सा होगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1 2 3 4, चारों कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है पीएम श्री योजना का उद्देश्य है। देखिए पीएम श्री योजना का जो उद्देश्य है वो आपका ऑप्शन नंबर ए गुणवात-, गुणात्मक शिक्षा और संगठनात्मक विकास। दूसरा है कि शिक्षा के आधुनिक परिवर्तनकारी और समग्र तरीकों का उपयोग करना। तीसरा है कि शिक्षा के नवीनतम तकनीक, स्मार्ट कक्षा, खेल सहित आधुनिक बुनियादी सुविधाओं पर ध्यान देना, ये भी है। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ का पहला छत्तीसगढ़ी डिजिटल रेडियो स्टेशन है। ऑप्शन है रेडियो संगवारी, रेडियो छत्तीसगढ़ी, रेडियो हरियाली या फिर रेडियो मितान। राइट आंसर है radio Sangwari, option number A radio Sangwari. Barha Jharia शैलाश्रय के 300 मीटर के दायरे के केंद्र को सरकार द्वारा संरक्षित स्थल घोषित किया गया है, यह किस जिले में स्थित है? तो राइट आंसर है कोरबा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ को प्राप्त राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार के संबंध में सही कथन है। कथन एक, गरीबी उन्मूलन एवं आजीविका संवर्धन हेतु धमतरी जिले के सांकरा ग्राम को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार प्राप्त हुआ है, गलत है। दूसरा है कि स्वास्थ्य पंचायत हेतु सरगुजा जिले के नागम ग्राम पंचायत को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ये भी गलत है। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना तो एक ना तो दो, दोनों ही कथन क्या है वो गलत है, ठीक है। इस कथन का जो राइट आंसर होगा, ठीक है, स्वास्थ्य पंचायत हेतु स्वास्थ्य पर स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के लिए कौन सा, सांकरा, ठीक है, स्वास्थ्य के लिए सांकरा हो जाएगा। और गरीबी उन्मूलन एवं आजीविका संवर्धन के लिए कौन सा, तो आपका नागम ग्राम पंचायत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मुख्यमंत्री आदिवासी परब सम्मान निधि योजना के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है, इसकी शुरुआत 13 अप्रैल 2023 से शुरू किया गया, ये राइट है। दूसरा कथन कहता है कि इसका उद्देश्य प्रदेश के अनुसूचित क्षेत्रों में उत्सवों एवं त्योहारों को संरक्षित करना, ये कथन भी राइट है। नेक्स्ट कथन क्या कहता है, नेक्स्ट कहता है कि इसमें प्रत्येक ग्राम पंचायतों को पाँच पाँच हजार की दो किस्तों में प्रतिवर्ष दस हजार रुपये अनुदान स्वरूप दिया जाएगा, ये कथन गलत हो जाएगा। इस योजना के तहत बस्तर संभाग के कुल उन्नीस सौ साठ ग्राम पंचायतों का चयन कर पहली किस्त तेरह अप्रैल दो हज़ार को कर दी गई है, ये कथन भी गलत है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी एक दो व एक व दो सत्य है, ठीक है। विश्व बैंक से सहायता प्राप्त चाक परियोजना का संबंध किस क्षेत्र से है? तो राइट आंसर है शिक्षा गुणवत्ता में सुधार से संबंधित है चाक परियोजना। नेक्स्ट है राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार से छत्तीसगढ़ के पांच बच्चों का चयन किया गया है, इसमें से कौन शामिल नहीं है? तो अब ऑप्शन है अमन ज्योति जाहिरे, सीताराम यादव, उन्नति शर्मा या फिर राहुल मौर्य। देखिए राहुल मौर्य शामिल नहीं है, ठीक है, अमन ज्योति जाहिरे, सीताराम यादव और उन्नति शर्मा ये तीनों शामिल है। नेक्स्ट देखिएगा, राज्य स्तरीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन कब से कब तक किया गया? देखिए राज्य स्तरीय युवा महोत्सव का आयोजन 28 से 30 जनवरी को किया गया। ऑप्शन नंबर डी 28 से 23 जनवरी को, 30 जनवरी को। नेक्स्ट है, प्रांतीय कलार महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया। देखिए प्रांतीय कलार महोत्सव 2023 का जो आयोजन है वो कलंगपुर में किया गया। कलंगपुर कहाँ है? दुर्ग जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, तातापानी महोत्सव 2024 का आयोजन कब से कब तक किया गया? देखिए 2023 और 2024, ठीक है, दोनों पूछेगा तो 14 से 16 जनवरी के बीच में किया गया। मां शाकंभरी जयंती के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि यह इस वर्ष इसका आयोजन 6 जनवरी को हुआ, ठीक है, राइट है। दूसरा क्या कहता है कि यह इस जयंती नई फसल आने की खुशी में मनाया जाता है, ये भी राइट है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इस दिन सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया है, ये भी राइट है। शाकंभरी जयंती के संबंध में सही कथन है तो उपरोक्त तो सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी सभी कथन सत्य है। शहीद वीर नारायण सिंह क्रिकेट स्टेडियम परसदा रायपुर में पहली बार 21 जनवरी 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया। यह किन दो देशों के मध्य खेला गया? किनके किनके बीच में खेला गया था? तो ये भारत और न्यूजीलैंड के मध्य में खेला गया, ठीक है। 21 जनवरी 2023 को शहीद वीर नारायण सिंह क्रिकेट स्टेडियम परसदा रायपुर में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया। अंतर्राष्ट्रीय मैचों का मेजबानी करने वाला यह स्टेडियम भारत में किस क्रम का स्टेडियम है? कौन से क्रम का? पचासवां। वर्ष 2023 पद्मश्री से सम्मानित अजय कुमार मंडावी का संबंध है पंडवानी गायन से, नाचा कला से, काष्ठ कला से या फिर पाक कला से। राइट आंसर है काष्ठ कला से। अजय कुमार मंडावी जी का संबंध किससे है? तो काष्ठ कला से। नेक्स्ट देखिएगा, नाचा कलाकार डोमार सिंह कंवर को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? देखिए नाचा कलाकार जो डोमार सिंह कंवर जी हैं, ठीक है, इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। एनीमिया मुक्त भारत अभियान में छत्तीसगढ़ को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एनीमिया मुक्त भारत अभियान में छत्तीसगढ़ को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, देश में सर्वाधिक बास्केटबॉल कोर्ट राजनांदगांव जिले में है, इस स्टेडियम का क्या नाम है? तो राइट आंसर है Digvijay stadium, option number B Digvijay. मुगलकालीन पैंसठ चांदी के सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? देखिए मुगलकालीन चांदी के सिक्के प्राप्त हुए हैं, ठीक है, जो कि बाजार नावा गांव से प्राप्त हुए हैं। और ये बाजार नावा गांव कहाँ है? तो राजनांदगांव में स्थित है। सही कथन है, कथन एक क्या है कि मत्स्य बीज उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान पूरे देश में पांचवा है, ठीक है, ये कथन सत्य है। दूसरा कथन क्या कहता है कि मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान देश में पांचवा है, ये कथन गलत हो जाएगा क्योंकि मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान पूरे देश में कौन सा है? छठवां है, ठीक है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? केवल एक सही है। नेक्स्ट देखिएगा, इंडिया गेट के तर्ज पर शहीद स्मारक कहाँ बना है? देखिए इंडिया गेट के तर्ज पर जो शहीद स्मारक बना है वो अमर वाटिका में बना है, अमर वाटिका जो कि जगदलपुर में है। नेक्स्ट है, जैव विविधता के मामले में छत्तीसगढ़ का देश में स्थान है। कौन सा स्थान है जैव विविधता के मामले में छत्तीसगढ़ का? तो दूसरा स्थान है। अगला है, बस्तर जिले में साल की पहली मड़ई कहाँ आयोजित हुई? देखिए बस्तर जिले में साल की पहली मड़ई जो है ये नेतानार, जो कि कहाँ, नेतनार मड़ई। बारहवीं शताब्दी की सूर्य प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई है? देखिए बारहवीं शताब्दी की जो सूर्य प्रतिमा है ये बैलाडीला की पहाड़ी दंतेवाड़ा से प्राप्त हुई है। अगला देखिएगा, हाल ही में नौवीं से दसवीं शताब्दी के सोमवंश काल के शिव मंदिर के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो सिरपुर से प्राप्त हुए हैं। अगला है, हाल ही में नारंगी चमगादड़ कहाँ देखा गया है? तो देखिए नारंगी चमगादड़ देखा गया है हाल ही में, जो कि कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है। कहाँ गया देखा गया नारंगी चमगादड़? तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में। कहाँ है ये? बस्तर में स्थित है। नेक्स्ट है, राज्य में सबसे बड़ा ग्रामीण औद्योगिक पार्क रीपा कहाँ स्थापित किया गया है? देखिए राज्य में सबसे बड़ा ग्रामीण औद्योगिक पार्क जो रीपा है ये तुरेनार में स्थापित किया गया है और तुरेनार जो कि बस्तर जिला में स्थित है। हाल ही में किस जलाशय में डेविल फिश देखा गया है? देखिए हाल ही में जो डेविल फिश है ये सीकासार जलाशय में देखा गया है। ऑप्शन नंबर ए सीकासार जलाशय में डेविल फिश देखा गया है। सीकासार जो कि गरियाबंद जिला में है, ठीक है, गरियाबंद जिला में है सीकासार जलाशय। नेक्स्ट है, कहाँ पर कबीर शोध संस्थान प्रस्तावित है? देखिए नवा रायपुर में कबीर शोध संस्थान प्रस्तावित है। छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा राज्य में चिन्हांकित पर्यटन स्थल 117 से बढ़कर कितनी हो गई है? तो 117 से बढ़कर एक सौ उनचालीस हो गई है। राज्य में पहली 5G सेवा कहाँ से शुरू नहीं की गई है? देखिए नहीं की गई है बोला है, ठीक है। राज्य में पहली 5G सेवा कहाँ शुरू नहीं की गई है? तो देखिए रायपुर में किया गया है, दुर्ग, भिलाई और लेकिन जो बिलासपुर है यहाँ पर नहीं किया गया है। ऑप्शन नंबर डी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिलासपुर। हाल ही में राज्य के किस स्थान से बराह अवतार की प्रतिमा प्राप्त हुई है? देखिए बराह अवतार की जो प्रतिमा है छिपछिपी से प्राप्त हुई है, लिपलिपी मत लगा दीजिएगा आप लोग, ठीक है। छिपछिपी से प्राप्त हुई है। छिपछिपी कहाँ है? तो मनेन्द्रगढ़ में स्थित है। छिपछिपी कहाँ है? मनेन्द्रगढ़। अगला है, देश भर में धान बेचने में वाले सर्वाधिक किसान कहाँ से हैं? सर्वाधिक किसान है तो आपको पता ही होगा छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा कि 2022 में छत्तीसगढ़ में धान बेचने में जो कौन सा स्थान था? दूसरा, ठीक है। धान खरीदी में कौन सा स्थान था? दूसरा। और पहले नंबर पर कौन सा था? पंजाब।
पहले नंबर पर पंजाब, दूसरे नंबर पर छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि श्री विश्वभूषण हरिचंदन राज्य के सातवें राज्यपाल हैं, ठीक है, राइट है। दूसरा कथन क्या है, वो पूर्व में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे, ये भी राइट हो जाएगा। तीसरा कथन कहता है कि उन्हें रमेश सिन्हा द्वारा शपथ दिलाया गया, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इन्हें किसके द्वारा शपथ दिलाया गया था, तो अरूप कुमार गोस्वामी के द्वारा, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक व दो सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन मुस्कान का संचालन किस विभाग द्वारा किया जा रहा है? देखिए ऑपरेशन मुस्कान का जो संचालन है ये पुलिस विभाग के द्वारा किया जा रहा है, ऑप्शन नंबर बी पुलिस विभाग के द्वारा, ठीक है। और इसका जो उद्देश्य है वो गुमशुदा बच्चों की तलाश करना। नेक्स्ट है, हमारा अंगना योजना का उद्देश्य। देखिए हमार अंगना जो योजना है इसका उद्देश्य है आपका घरेलू हिंसा से पीड़ित महिलाओं को घर पहुंच न्यायिक सहायता दिलाना। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2022-23 धान खरीदी में देश में छत्तीसगढ़ का स्थान रहा है। देखिए 2022-23 में धान खरीदी में पूरे देश में छत्तीसगढ़ का जो स्थान है वो दूसरा नंबर रहा है, ठीक है। पहला नंबर पर कौन था, तो पहला नंबर पर जो था वो है पंजाब, पहले नंबर पर पंजाब और दूसरे नंबर पर छत्तीसगढ़। मिलेट ऑन व्हील्स का शुभारंभ कहाँ किया गया है? देखिए मिलेट ऑन व्हील्स का जो शुभारंभ है ये खरसिया में किया गया है, ऑप्शन नंबर सी खरसिया में किया गया है मिलेट ऑन व्हील्स का शुभारंभ। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट कहाँ स्थापित किया गया है? देखिए छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा मिलेट प्रोसेसिंग जो प्लांट है ये आपका नथिया नवा गांव में किया गया है, जो कि कांकेर जिला में स्थित है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ मिलेट कार्निवाल का आयोजन कहाँ किया गया है? तो छत्तीसगढ़ मिलेट कार्निवाल का आयोजन रायपुर में किया गया। नेक्स्ट है, राज्य का पहला मिलेट कैफे कहाँ खोला गया है? तो राज्य का पहला मिलेट कैफे रायगढ़ में है। राज्य का मिलेट पहला मिलेट कैफे रायगढ़ और राज्य का दूसरा मिलेट कैफे कहाँ है? तो आपका कोरबा में, option number B Korba. Millets महोत्सव रायगढ़ का आयोजन कब हुआ? देखिए मिलेट्स महोत्सव रायगढ़ का आयोजन 28 फरवरी 2023 को हुआ था, 28 फरवरी 2023, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलेट्स महोत्सव 2000 मिलेट्स महोत्सव रायगढ़ का आयोजन कब हुआ था? तो मिलेट्स महोत्सव रायगढ़ का आयोजन 28 फरवरी 2023 को हुआ था। छत्तीसगढ़ नवाचार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है, तो छत्तीसगढ़ नवाचार आयोग का जो अध्यक्ष है वो विवेक डांड को बनाया गया है। नेक्स्ट है, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है तीजन बाई, संजय अलंग, ममता चंद्राकर या फिर रितु वर्मा। तो राइट आंसर है तीजन बाई को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला है, ठाकुर पूरन सिंह स्मृति सम्मान से सम्मानित किया गया है। देखिए ठाकुर पूरन सिंह स्मृति सम्मान से डॉक्टर संजय अलंग जी को सम्मानित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, फेमिना मिस इंडिया छत्तीसगढ़ 2023 का खिताब जीता। ऑप्शन है अदिति शर्मा, नेहा शर्मा, सुचिता शर्मा या फिर आस्था शर्मा। किसने जीता? तो Aditi Sharma. PEN America Vladimir Nabokov award for achievement in inter international literature 2023 किसे प्राप्त हुआ है? किसे? तो विनोद कुमार शुक्ल को। Option number C Vinod Kumar Shukla. Next है, भारत माता वाहिनी के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि ग्राम पंचायतों में महिला स्वयं सहायता समूहों द्वारा नशा मुक्ति के पक्ष में रैली, प्रभात फेरी, नशापान से होने वाली दुष्परिणामों के प्रचार प्रसार, नारे, दीवार लेखन, पोस्टर, पॉम्पलेट, नुक्कड़ नाटक द्वारा जल जन सामान्य में नशा मुक्ति हेतु जागरूकता विकसित करना राइट है। दूसरा कथन कहता है कि इसका गठन समाज कल्याण विभाग छत्तीसगढ़ शासन द्वारा किया गया, ये भी राइट है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक व दोनों दोनों ही कथन सत्य है। अगला प्रश्न देखिएगा, सर्वश्रेष्ठ महिला कृषक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? देखिए सर्वश्रेष्ठ महिला कृषक पुरस्कार से ऑप्शन है रेखा अब्राहम कुजूर, सुनीता जॉन एक्का, सविता सोहन बेंजाम या फिर सुरेखा साम चौहान। राइट आंसर है रेखा अब्राहम कुजूर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकलर ऐप का संबंध किससे है? देखिए जो निकलर ऐप है इसका संबंध सुग्घर पढ़वैया अभियान से है, ठीक है, सुग्घर पढ़वैया अभियान से है निकलर ऐप का संबंध। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य योजना आयोग द्वारा जारी छत्तीसगढ़ सतत विकास लक्ष्य रैंकिंग 2021 के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसमें 27 जिलों को रैंक किया गया है, राइट है। दूसरा कथन कहता है कि बयासी इंडिकेटर के आधार पर चार श्रेणियों में रैंकिंग किया गया है, ये भी राइट है। तीसरा है कि धमतरी जिला बहत्तर अंक के साथ फ्रंट रनर श्रेणी में शामिल हुआ, ये भी राइट है। इसका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सभी कथन सत्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरोजगारी भत्ता योजना के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसके अंतर्गत पंजीकृत बेरोजगार युवाओं को पच्चीस सौ रुपये मासिक भत्ता दिया जाता है, राइट है। इसे एक अप्रैल 2023 को लागू किया गया, ये भी राइट है। एक अप्रैल 2023 को दो वर्ष पूर्व रोजगार पंजीयन आवश्यक है, ये भी राइट है। इसकी अधिकतम अवधि कितनी है? दो वर्ष होगी, ये भी राइट है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार, सभी कथन सत्य है, ठीक है। चलो आपके लिए एक छोटा सा मोटिवेशन है कि आशिकों का महीना आ गया है, वो लव अफेयर्स में उलझे हैं और हम करंट अफेयर्स में, ठीक है। देखिए आशिकों का महीना चल रहा है, जानते हैं आप लोग फरवरी जो होता है आशिकों का महीना होता है। तो देखिए प्यार व्यार के लिए बहुत टाइम है, पहले क्या करिए करंट अफेयर पढ़िए, इसके बाद आशिकी करिएगा, ठीक है। चलिए अखिल भारतीय बाघ अनुमान रिपोर्ट 2022 के अनुसार छत्तीसगढ़ में बाघों की संख्या कितनी है? तो देखिए देखिए बाघ रिपोर्ट जो है हर चार साल में प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो 2018 में पिछली बार प्रस्तुत किया गया था और अभी कब 2022 में रिपोर्ट पेश किया गया। इसके अनुसार छत्तीसगढ़ में बाघों की संख्या है सत्रह। अगला है, हेमचंद विश्वविद्यालय दुर्ग द्वारा किसे डॉक्टरेट की मानक उपाधि दी गई है? किसे दी गई है? तो देखिए भूपेश बघेल को और उषा बारले को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक व ए व बी दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरबॉन विश्वविद्यालय पेरिस फ्रांस किसे किन्हें डॉक्टरेट की मानक उपाधि दी गई? देखिए सोरबॉन विश्वविद्यालय पेरिस जो कि फ्रांस में है, इसके द्वारा किन्हें डॉक्टरेट की मानक उपाधि दी गई है? तो राइट आंसर है भूपेश बघेल को, option number A Bhupesh Baghel. दुर्लभ प्रजाति का चौसिंघा कहाँ देखा गया है? देखिए दुर्लभ प्रजाति का जो चौसिंघा है, ठीक है, ये कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? बस्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महंत घासीदास संग्रहालय देश का खालिस्तान सबसे पुराना संग्रहालय है। कौन सा संग्रहालय है? तो आठवां सबसे पुराना संग्रहालय है, ठीक है, महंत घासीदास संग्रहालय। और ये जो संग्रहालय है महंत घासीदास संग्रहालय कहाँ है? रायपुर जिला में स्थित है, रायपुर में स्थित है। देश का सर्वश्रेष्ठ किसान अवार्ड प्राप्त हुआ है, किसे प्राप्त हुआ है? तो डॉक्टर राजाराम त्रिपाठी को देश का सर्वश्रेष्ठ किसान अवार्ड से सम्मानित किया गया है। छत्तीसगढ़ में रबर की खेती कहाँ पर किया जाएगा? देखिए छत्तीसगढ़ में रबर की खेती बस्तर में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में छत्तीसगढ़ का देश में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है नौवां, option number D, sorry option number C नौवां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 9 से 12 अप्रैल 2023 को सुकमा राजा मेला का आयोजन हुआ। यह मेला कितने वर्षों में आयोजित होती है? देखिए 9 से 12 अप्रैल 2023 को सुकमा राजा मेला का आयोजन हुआ, ठीक है। या और ये जो मेला इसलिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन क्योंकि ये मेला हर 12 साल में एक बार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकन्या समृद्धि योजना की ब्याज दर से वृद्धि कर कितना कर दिया गया है? तो देखिए पहले कितना था, 7.2 था, ठीक है, 7.2, जिसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है अभी वर्तमान में, ठीक है, 2023-24 में। तो राइट आंसर हो जाएगा 8.2%। केनापारा ग्रेफाइट ब्लॉक बलरामपुर का ई ऑक्शन द्वारा नीलामी किया गया। ऐसा करने वाला छत्तीसगढ़ देश का किस क्रम का राज्य बन गया है? तो राइट आंसर है तीसरे क्रम का, ऑप्शन नंबर सी तीसरा। अगला प्रश्न है, हाल ही में कोरबा के अलावा छत्तीसगढ़ के अन्य एक जिले में लिथियम का भंडारण मिला है। ऑप्शन है सुकमा, रायगढ़, बेमेतरा या फिर बलौदा बाजार। तो राइट आंसर हो जाएगा Sukma, option number A Sukma. अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के पहले सैटेलाइट इंटरनेट टीवी चैनल का नाम है। ऑप्शन है छत्तीसगढ़ संगवारी, सुपर टीवी, टीवी छत्तीसगढ़ या फिर छत्तीसगढ़ टीवी। तो राइट आंसर हो जाएगा कौन है, क्या नाम है? तो सुपर टीवी नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फाइव स्टार रेटिंग वाला कोल, कोल खदान है। देखिए फाइव स्टार रेटिंग वाला जो कोल खदान है, ठीक है, वो बंगवार भूमिगत खदान जो कि कोरबा में स्थित है, ये फाइव स्टार रेटिंग वाला खदान है। ऑप्शन नंबर ए बंगवार भूमिगत खदान कोरबा। ऋषि झरना जलप्रपात किस जिले में प्रवाहित होती है? देखिए जो ऋषि झरना जलप्रपात है ये गरियाबंद जिला में प्रवाहित होती है। ऑप्शन नंबर डी गरियाबंद जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री जी द्वारा नियोजित दो किताब व उसके लेखक का सही मेल है। ऑप्शन कथन एक क्या है, ये भारतीय गोधन। देखिए भारतीय गोधन के जो लेखक हैं वो पंडित झाबरमल शर्मा जी हैं, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। और कोटवार के लेखक कौन हो जाएगा, ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ना तो एक सही है और ना ही दो, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, अर्बन इंडस्ट्रियल पार्क यूआईएपीए के पहले चरण में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चौदह नगर निगम व चौवालीस नगर पालिकाओं में स्थापित किया जाएगा अर्बन इंडस्ट्रियल पार्क। नेक्स्ट है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के तीन खिलाड़ियों का चयन भारतीय सॉफ्ट बॉल टीम में हुआ, इसमें शामिल खिलाड़ी नहीं है मयंक नायक, बीरू बाग, निखिल नायक या फिर किशन महानंद। कौन शामिल नहीं है? तो मयंक नायक शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, विश्व मैलखम चैंपियनशिप के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसका आयोजन भूटान में हुआ, ठीक है, राइट है। दूसरा कथन कहता है कि छत्तीसगढ़ के तीन खिलाड़ी संतोष सोरी, जयंती कचलाम और संताप पोटाई ने इसमें भाग लिया, ये भी राइट है। तीसरा कथन कहता है कि संतोष सोरी तथा जयंती कचलाम ने गोल्ड तथा संताप पोटाई ने ब्रॉन्ज मेडल जीता, गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो संताप पोटाई थे इन्होंने भी क्या किया, गोल्ड, गोल्ड जीता। तीनों ने कौन सा अवार्ड जीता, गोल्ड, ठीक है। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, केवल एक व दो सत्य है। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट असेसमेंट एंड एक्रीडिटेशन के लिए हाल ही में किसे स्कॉच सिल्वर अवार्ड प्राप्त हुआ है? किसे वो स्कॉच सिल्वर अवार्ड प्राप्त हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा उच्च शिक्षा विभाग को, उच्च शिक्षा विभाग छत्तीसगढ़ को, ठीक है। पांचवी अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसका आयोजन बेंगलुरु में हुआ, राइट है। दूसरा कथन कहता है कि छोटी मेहरा ने डिस्कस थ्रो में गोल्ड तथा शॉटपुट में ब्रॉन्ज मेडल जीता, ये भी राइट है। तीसरा कहता है कि ईश्वरी निषाद ने टी इलेवन दौड़ में ब्रॉन्ज तथा 200 मीटर दौड़ में सिल्वर मेडल जीता, ये भी राइट है। इस कथन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी कथन सत्य है। मोना सेन का संबंध किससे है? देखिए मोना सेन गाना सुने होंगे आप लोग, बिजली गिराए मोना रे वाला जब आया था, ठीक है। मोना सेन का संबंध किससे है? तो मोना सेन का संबंध जो है वो फिल्मों से है, ऑप्शन नंबर बी फिल्मों से संबंधित है मोना सेन। बेटियों के संरक्षण के लिए संकल्प मुहिम चलाने के लिए golden book of world record में नाम दर्ज कराने वाली हैं। ऑप्शन है मोना सेन, पल्लवी सिंह, सोनल नेताम या फिर श्वेता शर्मा। राइट आंसर हो जाएगा मोना सेन। नेक्स्ट है, कीर्ति चक्र से सम्मानित छत्तीसगढ़ के तीन पुलिसकर्मियों में शामिल नहीं है। कौन शामिल नहीं है? तो Santap Sori, option number B Santap Sori. Wifi की सुविधा वाला पहला रीपा है। देखिए वाईफाई की सुविधा वाला जो पहला रीपा है वो बेलटुकरी है, वाईफाई की सुविधा वाला पहला रीपा, ठीक है। बेलटुकरी कहाँ है? तो ये मस्तूरी विधानसभा में है, बेलटुकरी मस्तूरी विधानसभा में है। और मस्तूरी विधानसभा भी कहाँ है पूछेंगे तो बिलासपुर में स्थित है।
राज्य स्तरीय श्रम सम्मेलन का आयोजन हुआ। देखिए राज्य स्तरीय जो श्रम सम्मेलन था इसका आयोजन रायपुर में किया गया था। ऑप्शन नंबर बी रायपुर में राज्य स्तरीय श्रम सम्मेलन का आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में कार्य स्थल पर दुर्घटना मृत्यु पर पंजीकृत निर्माण श्रमिकों के परिजनों को कितनी सहायता राशि मिलेगी? राइट आंसर है पाँच लाख रुपए। ऑप्शन नंबर सी पाँच लाख। स्थायी विकलांगता की स्थिति में पंजीकृत निर्माण श्रमिकों को कितनी सहायता राशि प्राप्त होगी? तो राइट आंसर है 2.5 लाख रुपए। नेक्स्ट है, अपंजीकृत श्रमिक की कार्य स्थल पर मृत्यु पर उसके परिवार को कितनी सहायता राशि मिलेगी? तो राइट आंसर है एक लाख रुपए। ऑप्शन नंबर ए एक लाख रुपए। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री निर्माण मजदूर मंथली सीजन टिकट कार्ड योजना के संबंध में सही कथन है। और कथन एक क्या कहता है कि 50 किलोमीटर तक यात्रा करने वाले पंजीकृत श्रमिकों को बस और ट्रेन की मासिक टिकट दी जाएगी, ठीक है, राइट हो जाएगा। दूसरा कहता है कि निर्माण श्रमिकों को नए आवास निर्माण या क्रय करने के लिए पचास हजार की अनुदान दिया जाएगा, ये भी राइट है। इस कथन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक व दो, दोनों ही कथन सत्य है। नेक्स्ट देखिएगा, मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक दीर्घायु सहायता योजना अंतर्गत गंभीर बीमारियों के लिए कितनी अतिरिक्त राशि अनुदान स्वरूप निर्माण श्रमिकों को दी जाएगी? कितनी रुपए दी जाएगी? तो ऑप्शन नंबर बी बीस हजार रुपए दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, श्रम विभाग की योजना की जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी की गई है, जो कि है कौन से नंबर जारी किया गया है? तो ठीक है zero double seven one three five zero five zero five zero, right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में किस विभाग के प्रोजेक्ट असेसमेंट एक एक्रेडिटेशन को स्कॉच सिल्वर अवार्ड से प्राप्त हुआ है? किसे? तो ऑप्शन नंबर बी उच्च शिक्षा विभाग को प्राप्त हुआ है, छत्तीसगढ़ को, ठीक है। अगला देखिएगा, 21 मई 2023 को भरोसे का सम्मेलन आयोजित कहाँ किया गया? कहाँ आयोजित किया गया? तो राइट आंसर है सांकरा पाटन में, ठीक है, जो कि दुर्ग जिला में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 17 से 21 मई 2022 को उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आयोजित छठवीं राष्ट्रीय मिक्स मार्शल आर्ट प्रतियोगिता में बस्तर मार्शल आर्ट्स अकादमी की बेटियों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पांच स्वर्ण व एक कांस्य पदक सहित कुल छह पदक हासिल किए। नेक्स्ट है, पर्वतारोही यासी जैन ने मई 2023 में किस पर्वत चोटी को फतेह किया? तो ऑप्शन है माउंट एवरेस्ट को भी फतेह किया, माउंट लोहत्से को भी, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों। देखिए माउंट एवरेस्ट इसकी जो हाइट है 8849 मीटर है, 8849 मीटर की इसकी हाइट है। इसके बाद है माउंट लोहत्से, तो इसकी जो हाइट है वो 8516, आठ हज़ार पाँच सौ Sorry eight five one six metre इसकी हाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमर सुग्घर लइका अभियान का संबंध है। देखिए हमर सुग्घर लइका अभियान का संबंध कुपोषण मुक्ति अभियान से। मई 25 मई से 31 अगस्त 2023 तक प्रशासन तुहर द्वार अभियान कहाँ संचालित किया गया? तो राइट आंसर है जांजगीर चांपा में, ऑप्शन नंबर सी जांजगीर चांपा। अगला देखेंगे, 3 से 4 मई 2023 को 18वां युवा वैज्ञानिक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो राइट आंसर है रायपुर में, ऑप्शन नंबर ए रायपुर में। अगला प्रश्न है, बैंक खातों का 100% डिजिटलीकरण कर छत्तीसगढ़ का पहला डिजिटल जिला बना है। ऑप्शन है धमतरी, सुकमा, रायपुर या फिर दुर्ग। कौन सा? तो राइट आंसर हो जाएगा Sukma, option number B Sukma. राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा मतदान के अधिकार के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए किन्हें स्टेट आइकॉन बनाया गया है? किसको बनाया गया है? तो देखिएगा डॉक्टर राधेश्याम बारले, श्रीमती उषा बारले, अजय मंडावी या फिर डोमर सिंह कंवर। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ए एक व दो, ठीक है, राधेश्याम बारले को और उषा बारले को। राम वन गमन पर्यटन परिपथ में पहले चरण में शामिल 9 स्थलों में शामिल नहीं है। शिवरीनारायण, चंद्रखुरी, चंपारण या फिर उपरोक्त सभी। देखिए इनमें से कोई भी शामिल नहीं है, ठीक है। आइए बताता हूं मैं कौन कौन सा शामिल है इसके तहत। तो राम वन गमन के लिए प्रथम चरण के लिए इसके, ठीक है, 9 स्थान को चिन्हित किया गया। इनमें सीतामढ़ी हरचौका जो कि कोरिया जिला में है, दूसरा है रामगढ़ जो कि सरगुजा जिला में स्थित है, शिवरी नारायण जो कि जांजगीर चांपा जिला में है, तुरतुरिया जो कि बलौदा बाजार में है, चंद्रखुरी जो कि रायपुर जिला में स्थित है, राजिम, गरियाबंद, सिहावा सप्तऋषि आश्रम ये धमतरी जिला में है, और है जगदलपुर का जगदलपुर जो कि बस्तर जिला में है, और रामाराम जो कि सुकमा में है। इन 9 स्थलों को शामिल किया गया है प्रथम चरण में। श्रेष्ठ निक्षय मित्र जला जिला के रूप में सम्मानित किया गया है। ऑप्शन है मुंगेली, राजनांदगांव, कवर्धा या फिर बेमेतरा। तो राइट आंसर हो जाएगा Mungeli, option number A Mungeli, ठीक है। हाल ही में मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना की सहायता राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? देखिए कन्या विवाह योजना का जो सहायता राशि है उसे बढ़ाकर पचास हजार कर दिया गया है। तो आप पूछेंगे पूर्व में कितना मिलता था, तो ठीक है पच्चीस हजार रुपये मिलता था पूर्व में। हाल ही में किस नदी में बौद्ध मछली कैटफिश देखा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इंद्रावती नदी में, ऑप्शन नंबर बी इंद्रावती नदी में बौद्ध मछली कैटफिश देखा गया है। अगला है, विश्व का सबसे छोटे प्रजाति का हिरण देखा गया है। देखिए विश्व के सबसे छोटे प्रजाति का जो हिरण है वो कांगेर वैली नेशनल पार्क में देखा गया है। अगला है, हाल ही में 10 नए खेलो इंडिया सेंटर की शुरुआत छत्तीसगढ़ में की गई है। अब राज्य में इन सेंटरों की संख्या कितनी हो गई है? तो राइट आंसर है 24, ऑप्शन नंबर सी 24। हाल ही में छत्तीसगढ़ से किस न्यायाधीश को सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त किया गया है? तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय में छत्तीसगढ़ के जो प्रशांत, प्रशांत मिश्र हैं इनको नियुक्त किया गया है।
प्रथम राष्ट्रीय रामायण महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? देखिए प्रथम राष्ट्रीय रामायण महोत्सव का जो आयोजन है ये रायगढ़ जिले के रामलीला मैदान में किया गया, ठीक है। कब से कब तक इसका आयोजन किया गया? तो एक से तीन जून 2023, एक से तीन जून 2023 को, ठीक है। और रामायण महोत्सव के अरण्य कांड पर यहाँ पर रामायण महोत्सव का अरण्य कांड का पाठ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रथम राष्ट्रीय रामायण महोत्सव में कौन से दो देश शामिल हुए? कौन कौन से दो देश शामिल हुए प्रथम राष्ट्रीय रामायण महोत्सव में? तो राइट आंसर हो जाएगा कंबोडिया व Indonesia. Option number C Cambodia व इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, रामायण महोत्सव का आयोजन किस जिले में हुआ? देखिए रामायण महोत्सव जो था इसका आयोजन सरगुजा जिला में हुआ। ऑप्शन नंबर ए सरगुजा जिला। डॉक्टर तुमचो द्वार अभियान का संबंध किस जिले से है? देखिए डॉक्टर तुमचो द्वार इस अभियान का जो संबंध है वो कोंडागांव जिले से है। अगला प्रश्न देखिएगा, मलेरिया मुक्ति अब छत्तीसगढ़ अभियान के संबंध में सही कथन है। और कथन एक क्या कहता है कि इसमें आठवें चरण संचालन 15 जून से 10 जुलाई 2023 के मध्य में किया गया, राइट है। दूसरा कहता है कि इसका लक्ष्य 22 लाख लोगों को मलेरिया जांच करना है। तीसरा है कि दो हज़ार आठ सौ चौवन मलेरिया जांच टीमों का गठन किया गया जिसमें सर्वाधिक टीम बस्तर संभाग के लिए है, ये भी राइट है। चौथा कथन कहता है कि इस अभियान के साथ सघन कुष्ठ रोग अभियान और राष्ट्रीय नेत्र ज्योति अभियान भी शुरू किया गया है, ये भी राइट है। यानी 155 को जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1 2 3 4 सभी कथन सत्य है। हाल ही में द बस्तर फाइल नामक फिल्म बनाने की घोषणा की गई, इसके निर्माता कौन होंगे? देखिए द बस्तर फाइल जो है वो फिल्म बनने जा रहा है, इसको निर्माता जो है वो विपुल शाह है, ठीक है, अमित शाह मत समझिएगा, विपुल शाह है। चाक Chhattisgarh acceleration learning for knowledge economy का उद्देश्य क्या है? तो देखिए इसका जो उद्देश्य है वो प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार कर लाना इसका मुख्य उद्देश्य है। राष्ट्रीय जनजाति खेल प्रतियोगिता के संदर्भ में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसका आयोजन 9 से 12 जून 2023 को मध्य भुवनेश्वर ओडिशा में किया गया, राइट है। दूसरा कथन क्या कहता है कि छत्तीसगढ़ को इस प्रतियोगिता में कुल 15 पदक प्राप्त हुए, ये भी राइट है। तीसरा कथन क्या कहता है कि बालिका फुटबॉल टीम ने स्वर्ण पदक जीता, ये भी राइट हो जाएगा। इस क्वेश्चन का right answer option number D 1 2 3 सभी कथन सत्य है, ठीक है। देखिए वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट है, चर्चा में रही खिलाड़ी अंजनी खलखो तथा नेहा जायसवाल का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है बेसबॉल, फुटबॉल, वॉलीबॉल या फिर हैंडबॉल। किससे संबंध है इसका? तो राइट आंसर हो जाएगा बेसबॉल से।
अंजलि खलखो का संबंध किससे है? अंजलि खलखो तथा नेहा जायसवाल का तो बेसबॉल से। अगला है रेडियो मितान छत्तीसगढ़ी रेडियो स्टेशन किस फ्रीक्वेंसी पर उपलब्ध है? किस फ्रीक्वेंसी पर? तो 91.2 मेगा हर्ट्ज, 91.2 मेगा हर्ट्ज इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखिएगा, राष्ट्रीय wheel chair body building championship Chandigarh में दुर्ग की किस खिलाड़ी ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा Ashwan and Ashwan Kumar Sonwani, option number B Ashwan Kumar Sonwani. Next question है, जल मितान युवा उद्यमी कौशल विकास परियोजना के संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि इसे जल जीवन मिशन के तहत प्रारंभ किया गया है, राइट है। दूसरा कथन क्या कहता है कि इसका लक्ष्य छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्र के 50 लाख घरों में नल जल कनेक्शन देना है, ये भी राइट है। तीसरा कथन क्या है कि छत्तीसगढ़ जल मितान कार्यक्रम शुरू करने वाला देश का पहला राज्य है, ये भी राइट है। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, तीनों ही कथन क्या है, सत्य है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ का पहला रॉक गार्डन कहाँ बनाया गया? देखिए छत्तीसगढ़ राज्य का पहला रॉक गार्डन बनाया गया है, ठीक है, जो कि रामाराम की पहाड़ी में बनाया गया है और ये रामाराम की पहाड़ी जो है वो सुकमा जिला में स्थित है। हाल ही में देवराज पटेल का निधन हो गया एक सड़क दुर्घटना में, ठीक है। वो क्या थे देवराज पटेल, ठीक है, ये क्या, ये बंदा जो था ये एक यूट्यूबर था, ठीक है, मशहूर यूट्यूबर था छत्तीसगढ़ का, जिसका हाल ही में एक सड़क दुर्घटना पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, देश का सबसे बड़ा कोयला खदान है। देखिए देश का जो सबसे बड़ा कोयला खदान है वो गोयरा कोल माइंस है। कौन सा? गेवरा कोल माइंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दुर्लभ प्रजाति का इंद्रधनुषी गिलहरी कहाँ देखा गया है? देखिए दुर्लभ प्रजाति का जो इंद्रधनुषी गिलहरी है ये आपका मतिरंगा जंगल में देखा गया है और मतिरंगा जंगल जो है ये कहाँ है? आपका सरगुजा जिला में स्थित है। ग्रामीण क्षेत्र में स्थापित पहला मिलेट कैफे है। देखिए ग्रामीण क्षेत्र में स्थापित जो पहला कैफे है वो कोडेनार है। कौन सा है? कोडेनार। और कोडेनार कहाँ है? बस्तर जिला में स्थित है। नवीन स्वीकृत शासकीय अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर है चार, ऑप्शन नंबर डी चार। अगला है, लघु वनोपज संग्रहण में छत्तीसगढ़ का देश में स्थान है। कौन सा स्थान है छत्तीसगढ़ का? तो पहला स्थान है। लघु वनोपज संग्रहण में छत्तीसगढ़ का पहला स्थान है। अगला है, सुग्घर पड़वैया अभियान अंतर्गत किस जिले को पूरे प्रदेश में स्थान प्र, प्रथम स्थान मिला है? किसे? तो बालोद जिले को, ऑप्शन नंबर बी बालोद को। श्रम विभाग द्वारा बाल श्रम उन्मूलन सप्ताह मनाया गया, कब से कब तक? तो राइट आंसर है 9 से 15 जून 2023 तक। नेक्स्ट है, जनसंख्या स्थिरीकरण पखवाड़ा का संचालन कब से कब तक किया गया? देखिए जनसंख्या स्थिरीकरण जो पखवाड़ा है इसका संचालन 17 से 24 जुलाई, 17 से 24 जुलाई तक किया गया।
भूजल स्तर बढ़ाने हेतु हमर पानी अभियान की शुरुआत किस जिले में की हुई है? देखिए भूजल स्तर बढ़ाने हेतु हमर पानी अभियान की जो शुरुआत है ये जांजगीर चांपा जिले में हुआ है। Option number A Janjgir Champa. अगला प्रश्न देखिएगा, पृथ्वी अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए पृथ्वी अवार्ड 2023 जो था ये छत्तीसगढ़ लघु वनोपज संघ को प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के दो स्वयं सहायता समूहों को स्वयं सेवक श्रेणी में पृथ्वी अवार्ड मिला है। इस संबंध में सही कथन है। कथन एक क्या कहता है कि जय बूढ़ादेव स्वयं सहायता समूह समूह ग्राम जुनवानी कवर्धा को मोटे अनाज श्री अन्न के उत्पादन में प्रसंस्करण के लिए दिया गया है, राइट है। दूसरा क्या कहता है कि वर्ष स्वयं वर्ष स्वयं सहायता समूह ग्राम असना बस्तर को इमली प्रसंस्करण के लिए पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ठीक है, ये भी राइट हो जाएगा। यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक व दो दोनों ही कथन सत्य है। भूमि प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य हेतु दो जिलों को प्लेटिनम सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है। ये कौन कौन से जिले हैं? कौन कौन से जिले हैं? तो सरगुजा और बेमेतरा। राइट आंसर हो जाएगा इसका सरगुजा और बेमेतरा। अगला देखिएगा, पहले चरण में प्रदेश के कितने स्थलों पर Mahatma Gandhi urban industrial park UIAPA का शुभारंभ किया जाएगा? कितने? तो 58। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 58। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा super critical power plant Hasdeo ताप विद्युत गृह की नवीन परियोजना की स्थापना कोरबा में की जाएगी। इसकी क्षमता कितनी अनुमानित है? तो राइट आंसर है 1320 मेगावाट। मोर बिजली ऐप 2.0 हाल ही में लॉन्च किया गया, इसके संबंध में विचार करें। कथन एक क्या कहता है कि यह 36 प्रकार की सेवाएं प्रदान करेगा, ठीक है, राइट है। दूसरा कहता है कि यह छत्तीसगढ़ी भाषा में बिजली विभाग से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां उपलब्ध कराएगा, ये भी राइट है। तीसरा है कि यह छत्तीसगढ़ी का पहला शासकीय मोबाइल एप्लीकेशन है, ये भी राइट है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का क्या है? पहला शासकीय मोबाइल एप्लीकेशन है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी एक दो व तीन। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 के द्वितीय संस्करण की शुरुआत कब से हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा हरेली पर्व से, ऑप्शन नंबर ए हरेली पर्व से, ठीक है। कब से और छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन कब से कब तक चला? तो 14 से लेकर आपका 14 जनवरी से 27 सितंबर, 27 सितंबर 2023 तक, ठीक है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 का शुभंकर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है? बछरू। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेलों के शहरी क्षेत्रों में आयोजन के लिए नोडल विभाग बनाया गया है। राइट आंसर हो जाएगा नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग को। देखिए क्या पूछा है कि शहरी क्षेत्रों में, शहर क्या होते हैं? नगर होते हैं। तो सिंपल से इसका ट्रिक है कि जब भी छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेलों के शहरी क्षेत्रों में आयोजन के लिए नोडल विभाग बनाया गया है बोलेगा तो नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग को, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन और है कि ग्रामीण क्षेत्रों में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक आयोजन के लिए किसे नोडल एजेंसी बनाया गया है? ग्रामीण क्षेत्रों में बोल दिया तो कौन सा टिक लगाएंगे? पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग को, ठीक है।
छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 में किन नए खेलों को शामिल किया गया है? भंवरा, बिल्लस, रस्सी कूद, 100 मीटर दौड़, गेड़ी दौड़ या फिर कुश्ती। तो देखिए छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 में दो नए खेलों को शामिल किया गया, ठीक है। दो नए खेल वो कौन कौन से हैं? तो एक तो है रस्सी कूद और दूसरा 100 मीटर का दौड़। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तीन व चार। ज्ञानेश्वरी यादव का संबंध किससे है? देखिए ज्ञानेश्वरी यादव, इसका जो संबंध है वो वेट लिफ्टिंग से है। अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2023-24 का पहला अनुपूरक बजट कितने राशि का था? तो देखिए वित्तीय वर्ष 2023 का 24 का जो पहला अनुपूरक बजट था, ठीक है, ये 6031 करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का था। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा महंगाई भत्ते में कितने की रुपए की बढ़ोतरी की गई है? कितने की बढ़ोतरी? तो चार परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। ऑप्शन नंबर डी, चार परसेंट की बढ़ोतरी की गई है छत्तीसगढ़ के सरकार के द्वारा महंगाई भत्ते में। प्रदेश का पहला स्वामी आत्मानंद इंग्लिश आदर्श महाविद्यालय कहाँ खोला गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा कांकेर में, option number D Kanker. Manikpur Pokhri eco पर्यटन केंद्र कहाँ स्थित है? देखिए मानिकपुर पोखरी जो इको पर्यटन केंद्र है ये आपका कोरबा में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए कोरबा। नवीन औद्योगिक नीति 2019-24 के अंतर्गत कितने स्टार्टअप इकाइयां पंजीकृत की गई हैं? तो राइट आंसर है एट थ्री एट, आठ सौ अड़तीस। बस्तर संभाग का पहला वायरोलॉजी लैब कहाँ खोला गया है? देखिए बस्तर संभाग का पहला जो वायरोलॉजी लैब है ये जिला चिकित्सालय में खोला गया है, दंतेवाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इस वर्ष प्रदेश व्यापी रोका छेका अभियान कब से कब तक संचालित किया गया? देखिए प्रदेश व्यापी जो रोका छेका अभियान है, ठीक है, ये 6 से 17 जुलाई 2023 तक इसका आयोजन किया गया। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा, हाल ही में पशु चिकित्सा हेतु टोल फ्री नंबर जारी किया गया है, ये है कौन सा है? तो वन नाइन सिक्स टू, उन्नीस सौ बासठ। छत्तीसगढ़ की कला को बढ़ावा देने के लिए आदिवासी कारीगर मेला का आयोजन ट्राइफेड द्वारा किस जिले में हुआ, कहाँ हुआ? तो राइट आंसर है गोरेला पेंड्रा मरवाही जिला में। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ ग्रामीण आजीविका शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किस जिले में किया गया? तो राइट आंसर है रायपुर जिला में। अगला देखेंगे, छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के दौरान चर्चित चुनई डवाल का संबंध किस विधानसभा चुनाव से है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका संबंध कहाँ से है? तो बीजापुर से है। छत्तीसगढ़ विधानसभा के नवनिर्वाचित सदस्य आशाराम नेताम किस विधानसभा क्षेत्र से सदस्य हैं? किस विधानसभा क्षेत्र है? सो तो कांकेर विधानसभा क्षेत्र से। विधानसभा के नवनिर्वाचित सदस्य लता उसेंडी का संबंध किस विधानसभा क्षेत्र से है? तो राइट आंसर है कोंडागांव से संबंधित है लता उसेंडी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ प्रदेश में कुल कितने प्रवासी भारतीय मतदाता पंजीकृत हैं? कितने? तो राइट आंसर हो जाएगा सत्रह। बाघों की संख्या छत्तीसगढ़ में सत्रह है, ठीक है, और प्रवासी मजदूर का भी संख्या याद रखिएगा सेवनटीन सेवनटीन है, क्वेश्चन पूछेगा तो कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नवीनतम जारी वोटर लिस्ट के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुल वोटरों की संख्या कितनी है? देखिए नवीनतम जारी वोटर लिस्ट के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुल वोटरों की जो संख्या है वो दो करोड़ तीन लाख अस्सी हजार उन्यासी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायत हेतु भारत निर्वाचन आयोग द्वारा कौन सा एप्लीकेशन बनाया गया है? ऑप्शन है e election, C vigil, V vote या फिर ई वोटर। इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.